उत्तर प्रदेश में चुनावी बिगुल बज चुका है। सारी पार्टीज अब इस चुनाव को लेकर अपना हाथ आजमाना चाहती हैं। आज तक के साथ आज मौजूद हैं जेडीयू के जनरल सेक्रेटरी और नेशनल स्पोक्सपर्सन केसी त्यागी जी। केसी जी, आपका बहुत स्वागत है आज तक पर। त्यागी जी, सबसे पहला सवाल मैं आपसे ले रहा हूँ, यूपी इलेक्शंस नजदीक हैं, जेडीयू की क्या तैयारियां हैं, आपकी क्या तैयारियां हैं?
नहीं, हम तो संस्थापक सदस्य हैं एनडीए के। हमारे एमपी भी रहे हैं, एमएलए भी रहे हैं, मिनिस्टर भी रहे हैं। 2017 में हमने चुनाव नहीं लड़ा था उत्तर प्रदेश विधानसभा का, और वो हमारी राजनीतिक भूल थी। उसके बाद हमने तय किया है कि इस बार हम उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे।
सर, जैसा कि आपने बताया, आप इलेक्शंस में जो है पार्टी आपकी उतरने को तैयार है, इंडिपेंडेंटली उतरेंगे या किसी से, किसी पार्टी से आप अलायंस कर सकते हैं यूपी चुनाव में?
देखिए, अलायंस तो हमारा भारतीय जनता पार्टी के साथ रहा है। वो अगर इसे उपयोगी समझेंगे तो हमारी पहली प्राथमिकता जाहिर है भाजपा होगी, लेकिन सकारात्मक संदेश अगर नहीं होते हैं तो हम 200 सीटें तो हम लड़ेंगे। और जो इन तबकों की पार्टियां हैं, उत्तर प्रदेश में दर्जनों पार्टियां हैं जो समाज के कमजोर वर्गों के प्रतिनिधित्व होने का दावा और वायदा करती हैं, उनके साथ भी तालमेल कर सकते हैं अगर कोई प्रपोजल हमारे पास आता है, लेकिन हम चुनाव जरूर लड़ेंगे।
नंबर एक पे भाजपा मान लें हम, नंबर दो पे आपने कुछ सोचा कि अगर भाजपा के साथ बात नहीं बनती है तो क्या?
नहीं, हम अपना जो गठबंधन का धर्म है उसको भी नहीं छोड़ेंगे। हमें एहसास है कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ बिहार में गठबंधन में हैं, लिहाजा भाजपा की जो घुर विरोधी पार्टी है, सपा बसपा, उनके साथ गठबंधन का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। जहां तक राजभर की पार्टी है, चौहानों की पार्टी है, निषादों की पार्टी है, कुशवाहा लोगों की पार्टी है, ऐसे दल अगर कोई गठबंधन बनाना चाहते हैं पिछड़े वर्गों के लोगों का, तो उसको हम जरूर परख सकते हैं।
मतलब हम मान लें कि अगर भाजपा से बात नहीं बनती है तो जेडीयू छोटे दलों के साथ जा सकती है।
हाँ, इसमें हमें कोई परहेज नहीं है, चूंकि हमारी जो बूथ केमिस्ट्री है बिहार की, ये उससे मिला जुला गठबंधन।
यूपी भाजपा से, योगी सरकार से कहीं ना कहीं ब्राह्मण है, माइनॉरिटीज हैं, वो नाखुश हैं, दलित नाखुश नजर आते हैं, ऐसा बताया जा रहा है। आप इससे इत्तेफाक रखते हैं?
नहीं, समाज में बेचैनी है। एक तो सभी वर्गों को, सभी समूहों को हिस्सेदारी समान चाहिए राजकाज में। अब, अब समाज का जो कमजोर तबका है वो भी जाग चुका है। प-, पहले जैसा नहीं बचा है कि गांव में एक आदमी जाता है और संपूर्ण गांव उसके कहने से वोट देता, अब पहले जैसा नहीं बचा। लिहाजा भाजपा के सामने ये चुनौती जरूर है कि वो जो 2017 का उसका मैंडेट था उसको कैसे रिपीट करती है, चूंकि बहुत बेचैनी समाज में बदलाव को लेकर के भी उठती रहती हैं और अपनी अपनी हिस्सेदारी को लेकर के भी उठती रहती है।
कुर्मी हो गया, ईस्टर्न यूपी हो गया, कहीं ना कहीं आपकी पकड़ है वहां पे। आपको क्या लगता है अगर भाजपा के साथ नहीं जाते तो कितना इम्पैक्ट होगा?
देखिए, नीतीश कुमार जी सामाजिक बदलाव की जो सबका साथ सबका विकास है, तो वहां न्याय के साथ विकास के नारे के साथ हम लोग पिछले पंद्रह साल से राजकाज में हैं और जो कमजोर तबके हैं उनके इस समय देश में सबसे बड़े चैंपियन कर्पूरी ठाकुर के बाद नीतीश कुमार। वहां अति पिछड़ा वर्ग हमने आयोग बनाया, हमने महादलित वहां पर आयोग बनाया। जो तबके मंडल में और आरक्षण में छुट गए थे उनकी भी हमने हिस्सेदारी कराई। लिहाजा नीतीश कुमार जी जब 2017 से पहले उत्तर प्रदेश में सभाएं कर रहे थे, उन्होंने लगभग एक दर्जन सभाएं की, एक एक लाख की कई मीटिंगें उनकी हुई थी और हमें उसी के बलबूते पे यकीन है कि हम चुनाव में उतरेंगे तो हमारी पार्टी चुनाव में अच्छा परफॉर्मेंस करेगी।